आज लेके आई हूँ आपके लिए, आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हेयर टॉनिक। बाल इतनी तेज़ी से बढ़ेंगे ना कि आप आकर मुझे ज़रूर बताएंगे। बालों में वॉल्यूम नहीं है, बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं, झड़ते हैं और ग्रोथ नहीं है, उन सब के लिए बहुत ही बढ़िया हेयर टॉनिक है ये और आपके घर पे बहुत ही आसानी से बन जाता है। अगर बालों में ग्रोथ नहीं हुई ना तो आप मुझे कहना।
Hi guys, welcome back to my channel. I hope you guys are doing good. आप सब कैसे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज लेके आई हूँ आपके लिए एक DIY hair tonic. Hair tonic जब बोल रही हूँ ना तो ये वाकई में हेयर टॉनिक है। आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट से बनाया है मैंने ये हेयर टॉनिक, जिससे आपके बाल लंबे होंगे, घने होंगे, मैनेजेबल होंगे। बालों में जो ग्रोथ स्टैगनेंट हो गई है वो तेज़ी से बढ़ने वाली है, क्योंकि एक स्पेशल इंग्रेडिएंट इसमें ऐड किया है जो आपने आज तक नहीं सुना होगा या फिर आज तक नहीं ट्राई किया होगा। तो और ज़्यादा बातें करें या चले सीधे वीडियो की तरफ, चलिए स्टार्ट करें।
तो गाइस, सबसे पहले हमें ले लेना है एक जार या फिर एक बोल भी आप ले सकते हैं। इसमें हम ऐड करने वाले हैं मेथी दाना यानी कि फेनुग्रीक सीड्स। दो चम्मच हम ऐड कर रहे हैं मेथी दाना। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो हम ऐड करेंगे वो है राइस, जो भी आपके घर पे अवेलेबल हो, जो भी आप राइस बनाते हैं अपने किचन में वही राइस आपको लेना है, कोई पर्टिकुलर राइस नहीं है। दो चम्मच लिया है मेथी दाना, दो चम्मच ही हम लेंगे राइस। इसके बाद हमें ऐड करना है एक जड़ी बूटी, और वो कौन सी जड़ी बूटी है, वो है जटामासी। ऑनलाइन इजीली मिल जाता है, ग्रॉसरी शॉप में भी मिल जाता है, कई बार आप चेक कर लीजिएगा। ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है हमारे बालों में ग्रोथ लाने के लिए, हमारे बालों में वॉल्यूम लाने के लिए। थोड़ा सा ऐसे ही रैंडमली मैंने ले लिया है और इस जार में डाल दिया है। नेक्स्ट हम ऐड करेंगे फ्लैक्स सीड यानी अलसी, एक बड़ा चम्मच, और इसे इसमें पानी डाल देंगे। इसे हम सोक करके रख देने वाले हैं। जितनी भी इंग्रेडिएंट्स मैंने ऐड किए हैं ना, आप स्किप मत करिएगा, ये सारी चीज़ें आपको ऐड करनी है। जटामासी आप ऑनलाइन मंगा लीजिए, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहता है दोस्तों बालों के लिए। इस तरह से जार को कवर करके मैं ओवरनाइट छोड़ दूँगी और नेक्स्ट डे ही मैं इसका यूज़ करूँगी। नेक्स्ट डे इसे एक स्प्रे बॉटल में डालकर मैं इसमें एलोवेरा जेल मिला रही हूँ, और आप चाहें तो थोड़ा सा विटामिन ई ऑयल भी मिला सकते हैं। एंड इस तरह से आपको स्प्रे करना है अपने बालों में, रूट्स में करना है अच्छे से। वाटर की कोई स्मेल नहीं है, थोड़ा सा कलर इसमें ज़रूर आ जाता है बट इसकी कोई स्मेल नहीं है। इस तरह से रूट्स में अप्लाई करने के बाद आपको हल्की मसाज देनी है। आप चाहें तो लेंथ में भी कर सकते हैं, बट स्कैल्प में मसाज करेंगे ना तो जटामासी के जो गुण हैं, जो मेथी के राइस के गुण हैं, वो अच्छे से स्कैल्प में पेनिट्रेट होंगे, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाएंगे और बाल आपके रीग्रो होंगे। अगर आपको बॉल्डनेस की प्रॉब्लम हो रही है, हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम हो रही है, कोई वॉल्यूम नहीं है, बालों में कोई ग्रोथ नहीं है, सबके लिए बहुत अच्छा है। आप देखेंगे over the period of time मेरे बालों का वॉल्यूम भी बढ़ा है। इन सारी होम रेमेडीज़ को करते करते ही ना मेरे बालों में अच्छा खासा वॉल्यूम आ गया है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, स्टोर करना बहुत ज़्यादा आसान है। रेफ्रिजरेटर में 15 डेज़ के लिए स्टोर कर दीजिए। एवरीडे यूज़ के लिए परफेक्ट है। चाहे तो इसे अपने शैम्पू में मिलाइए, अपने ऑयल में मिलाइए, उसके साथ यूज़ करिए।
सो, कैसी लगी ये रेमेडी गाइस? थी ना बहुत ज़्यादा सिंपल। ओवरनाइट इसे रखिए और आराम से यूज़ करिए पूरे हफ्ते। जब भी आप अपने हेयर को वॉश करते हैं उससे दो घंटे पहले, या फिर एवरी डे भी आप यहाँ पे जहाँ पे आपके रूट्स हैं, जहाँ पे आपको थिनिंग की प्रॉब्लम हो रही है, या फिर पूरे स्कैल्प एरिया में अच्छे से इसे लगा कर मसाज कर लीजिए, प्लेस कर दीजिए अपने रूट्स पे। ये इतना ज़्यादा मैजिकल है ना, विद इन कुछ डेज आप देखेंगे कि आपके बेबी हेयर आने लगे हैं, आपकी नई Hair Growth होने लगी है। And I am not kidding, आप मेरे बेबी हेयर देख सकते हैं, यहाँ से मेरे बाल ऐसे उड़े उड़े से लगने लगे हैं। ये देखिए, देख रहे हैं ना, ये देखिए, ऐसे बेबी हेयर मुझे पहले नहीं थे। ये जब मैं होम रेमेडीज़ कर रही हूँ ना, मैजिकल तरीके से मेरे बालों पे काम कर रहे हैं। यहाँ से आप देखेंगे, यहाँ से देखेंगे, बहुत सारे बेबी हेयर मुझे आ चुके हैं जिन्हें मुझे सेट करना पड़ता है वीडियो के टाइम पे। बट कोई नहीं, धीरे धीरे ये ग्रो हो जाएंगे। आखिर आपके बालों में वॉल्यूम आएगा, बाल बढ़ रहे हैं, इस बात की मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है। तो क्वेश्चन करने से पहले ट्राई करिए, फीडबैक के साथ आप वापस ज़रूर आएंगे, ये मेरी गारंटी है। आज की वीडियो पसंद आई है, do like this video, share this video and subscribe to my channel. I will see you guys in my next video. Till then take care and bye bye.